नमस्कार दोस्तों, मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी की सबसे बड़ी खबर, लगातार हो रही भारी बर्फबारी और चक्रवाती तूफान की वजह से कई ट्रेनें कैंसिल करनी पड़ी है। इनमें मुख्य रूप से बिहार और दिल्ली की ट्रेनें हैं। वहीं दोस्तों बता दें कि कड़ाके की ठंड को लेकर बड़ा अपडेट है, शीतलहर अभी और भी मुसीबत बढ़ाने वाली है। साथ ही दोस्तों बता दें कि कोरोना के मामले भी लगातार बढ़ रहे हैं। इस बीच प्रदेश सरकारों का बड़ा फैसला है और कहीं-कहीं पर 10 जनवरी तक स्कूल बंद कर दिए गए हैं। हाड़ कपा देने वाली ठंड का प्रकोप अभी जारी रहने वाला है। आईएमडी के द्वारा दोस्तों अभी अभी ये अलर्ट जारी किया है। और इस वक्त की दोस्तों सबसे बड़ी खबर है धुंध और कोहरे को लेकर लगातार एक्सीडेंट के बाद एक्सीडेंट हो रहे हैं। और जो पिछले 24 घंटों में एक्सीडेंट हुआ है वो हुआ है राजस्थान के हनुमानगढ़ में। यहाँ पर कोहरे का कहर देखने को मिला है। पलक झपकते ही दोस्तों धुंध में लिपट कर मौत आ गई और सड़क पर दोस्तों लाश ही लाश बिछ गई और चीख पुकार मच गई। वहीं साथियों अब हम बात कर लेते हैं लिस्ट वाइज कौन से राज्यों में भारी बारिश होगी, कहां पर शीतलहर चलेगी और कहां पर बर्फबारी की संभावना बताई गई है। तो दोस्तों मुख्य रूप से पांच ऐसे राज्य हैं जहां पर हाई अलर्ट किया गया है बारिश का, और इसे दोस्तों सामान्य भाषा में मावठ भी कहते हैं। किसान भाइयों के लिए बड़ी खुशखबरी है। तो दोस्तों इन राज्यों में दिल्ली, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार है। यहाँ पर अगले पाँच दिनों तक कुछ क्षेत्रों में हल्की बूंदाबांदी तो कुछ जिलों में दोस्तों भयंकर बारिश होने वाली है। पिछले 24 से 48 घंटों की बात करें तो जो भारत का पूर्वी इलाका है इसमें मणिपुर, मेघालय, असम, मिजोरम, नागालैंड, यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि भयंकर बारिश हुई है और बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि भी हुई है, जिससे चौवालीस सौ इक्यासी घर बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए हैं असम में और 18,000 लोग इससे दोस्तों प्रभावित हुए हैं। नई साल की शुरुआत के साथ ही उत्तर पश्चिमी भारत के अधिकतर राज्यों में शीतलहर की वापसी हो चुकी है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में अगले दो दिनों तक घना कोहरा छाए रहने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। वहीं उत्तर प्रदेश, पश्चिमी मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड और चंडीगढ़ में आज और कल भयंकर शीतलहर चलेगी। ड्राइवर ड्राइवर भाइयों के लिए दोस्तों मैं आपको अलर्ट करूंगा और आप सभी से रिक्वेस्ट भी करूंगा कि जब भी आप गाड़ी ड्राइव करें तो बड़ी सेफ्टी से आप गाड़ी चलाएं, क्योंकि दोस्तों एक के बाद एक एक्सीडेंट हो रहे हैं और दर्दनाक खबर सामने आ रही है। किसान भाइयों के लिए बड़ी खुशखबरी है, जितनी ज़्यादा सर्दी पड़ेगी और किसानों की जो फसलें हैं रबी की इस टाइम गेहूं और सरसों की, उनके लिए बहुत ही लाभदायक रहने वाली है। लेकिन कोहरे से अपने बुजुर्गों और बच्चों को भी बचाना पड़ेगा, क्योंकि चिकित्सकों के द्वारा ये नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है। मौसम विभाग की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार आज दिल्ली में न्यूनतम तापमान मात्र 6 डिग्री और अधिकतम तापमान 20 डिग्री रिकॉर्ड किया जा सकता है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आप हमारे वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद दोस्तों, जय।